गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल अच्छे होंगे। तो चलिए अब हम अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम कुछ फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे। आपको कुछ ऑप्शंस दिए होंगे, आपको उसमें से एक एक्यूरेट आंसर सेंटेंस के हिसाब से चूज़ करना है कि कौन सा इस सेंटेंस को एक अच्छे से सेंस दे रहा है और उसको कंप्लीट बना रहा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर एक completed with the help of given options. हमारा पैराग्राफ है सबर सबरीमाला इज सिचुएटेड। जो सबरीमाला एक जगह का नाम है वो कहाँ पर है। जब भी, भी आपको पता है कि जगह की बात हम कर रहे हों तो मोस्टली इन ही आता है, लेकिन कोई बहुत एक एक्यूरेट प्लेस वो बता रहा है तो एट आता है। लेकिन यहाँ पे हम सिंपली किसी और चीज़ की, किसी और जगह की बात कर रहे हैं कि वो जगह वहाँ पर है, तो उसके लिए हम मोस्टली इन ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा है Sabarimala is situated in Western Ghats. जो सबरीमाला है वो कहाँ पर है? वो वेस्टर्न घाट्स में है। एंड इज नेम्ड आफ्टर, और जिसका नाम है वो किसके नाम से रखा हुआ है? सबरी के नाम से रखा। आपने देखा होगा जो सबरी के बेर खाए थे राम ने, तो उसी के बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो जो सबरी थी उसके नाम पर ही इस जगह का नाम रखा था सबरीमाला। तो आगे देखते हैं सबरीमाला कौन थी। द ट्राइबल वुमेन, ट्राइबल एक वुमेन थी, एक औरत थी। डैश इन द रामायण, कहाँ पर? मेंशन्ड इन द रामायण, जिसको किसमें मेंशन किया हुआ था? रामायण में जो मेंशन किया हुआ था, ठीक है। क्योंकि हमने असल लाइफ में तो हमने देखा नहीं है कभी, तो हम जहाँ जो उसको मेंशन किया हुआ है रामायण से, हमें वहाँ से पता है कि सबरी कौन है और उसके नाम से हमने उस प्लेस का नाम रखा है, ठीक है। तो हमारे ऑप्शंस थे यहाँ पे mention, mentioned, mentions, has mentions. आपको पता है ये रामायण बहुत पुरानी बात है, तो ऑब्वियसली हम पास्ट टेंस की इसमें, इसमें पुट करेंगे। तो यहाँ पर पास्ट टेंस में क्या है? मेंशन्ड। रामायण में जो मेंशन्ड है, जो ट्राइबल वुमेन, उसके बारे में यहाँ बात की जा रही है। तो हमारा बी का ऑप्शन क्या होगा? मेंशन्ड। फिर आते हैं हम अपने सी पे। डैश अटेंड सेल्वेशन आफ्टर, जिसने क्या की? सेल्वेशन होता है मोक्ष, जिसने मोक्ष प्राप्त की। तो किसके बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं? एक पर्सन को डिनोट करने के लिए, ठीक है। जिसने जो वर्ड है हमारा उसको एक्यूरेट सेंस देने के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे? हु या फिर हुज या हुम। तो आप पुट करके देखें, who attained salvation, whose attained salvation, whom attained salvation. आपको पता है हु क्या होता है कि जिसने, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम सबरी सबरी के बारे में बात कर रहे हैं जिसको मोक्ष मिली थी। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा हमारा? C, who attained salvation after, कब मिली थी उसे मोक्ष? आफ्टर आफ्टर, अब वो क्या थी, फीमेल थी, तो फीमेल के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, हर, और मेल के लिए क्या यूज़ करते हैं, हिज। देयर हम प्लूरल के लिए यूज़ करते हैं जब करते हैं जब एक से ज़्यादा हो, तो एक से ज़्यादा तो है नहीं, यहाँ पर हम सिंगल पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं जो कि क्या है, एक फीमेल है, तो क्या यूज़ होगा, हर। तो who attained salvation after her meeting, after her meeting किसके साथ मिलने के बाद उसको मोक्ष प्राप्त हुई थी, आप सबको पता है, राम से मिलने के बाद। तो किसी के साथ मिलने को, I met with my friends, मैं अपने साथियों से मिला, ठीक है, तो हम उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, विद यूज़ करते हैं। तो लास्ट में क्या ऑप्शन आएगा आपका, विद। तो यहाँ पर टू नहीं आ सकता, फोर नहीं आ सकता, फ्रॉम नहीं आ सकता। तो ऑब्वियसली हम किसी से मिलने की बात कर रहे हैं जिसके साथ हम मिलते हैं, तो साथ वर्ड के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, विद यूज़ करते हैं। तो मैं आपको दोबारा से ये रीड करके बता देती हूँ। Sabarimala is situated in Western Ghats and is named after Sabari, the tribal woman mentioned in the Ramayana who attained salvation after her meeting with Ram. Okay, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तो उसके लिए आप नेट से सर्च कर सकते हैं या फिर किसी भी बुक से आप, आपके पास किसी भी क्लास की बुक होगी जिसके अंदर ये फिलअप्स होंगे, आप उसको ट्राई करें। Thank you and have a nice day.